देरे बोलो, कोई सुनना ले ये बात हम सब के कानों में पड़ी होगी और हमारे मुह से भी निकली होगी लेकिन सोचने की बात ही है कि ये वाक्य कब-कब हमारे मुह से निकलता है और कब-कब हमारे कानों में पड़ता है क्योंकि ऐसे कम ही गुप्त राज होते हैं जो हम दूसरों के कानों में पढ़ने नहीं देना चाहते अक्सर परिवार में अशान्ती का कारण हम स्वेम ही होते हैं हम इस बात को देख पाएं भले ना देख पाएं पर ये असल सकते हैं क्योंकि जाने अंजाने मुर्कतावश हम खुद ही अपनी वो बातें दूसरों को बता देते हैं जो हमें कभी नहीं बतानी चाहिए और वही बातें जो जाने अंजाने हमने किसी दूसरे के सामने बता दी थी वही हमारे दुख का कारण बन जाता है वही हमारे जगडे का कारण बन जाता है और फिर बाद में हमें पच्टावा होता है कि मुझे ये बात किसी को बतानी नहीं चाहिए थी मेरी ही गलती हुई कि मैंने मैंने जाने अन जाने ये बात सभी को बता दी इसलिए आज की जो बहुत कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूँ उसे सुनने के बाद आपको साथ ऐसी बातें बता चलेंगी जो आपको कभी किसी को नहीं बतानी ये जो साथ बाते हैं जो आपको किसी को नहीं बतानी क्यों नहीं बतानी इसके पीछे का तरक भी मैं आपको दूंगा और इन साथ बातों के अलावा अगर आपको लगता है कि कोई बात ऐसी है जो मुझसे छूट गई या मैं नहीं बता पाया तो कमेंट शेक्षन में जरूर बताना इस से पहले कि आप इस बहुत कहानी में खो जाएं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए कहानी शुरू करते हैं एक समय की बात है एक नगर में रिंकु नाम का एक युवक रहता था वो युवक बहुत गरीब था कुछ पैसा नहीं था उसके पास दो वक्त की डाल रोटी भी बड़ी मुश्किल से उसको नसीब होती थी किसी काम की तलाश में दिन रात खोज करने पर भी उसे कोई काम नहीं मिल रहा था फिर एक दिन उसने अपनी पतनी के सामने अपनी सारी समस्या बता दी उसने अपनी पतनी को कहा कि मैं जिस जगे भी काम मांगने के लिए जाता हूँ तो हर कोई मुझे ये कहकर काम नहीं देता कि हमारे यहां काम की ज़रूरत नहीं है मैं काम की तलाश कर करके ठक चुका हूँ मुझे समझ नहीं आता कि मैं तुम लोगों का पेट कैसे भरूँगा अपने बच्चों को कैसे पालूँगा और ये चिंता मुझे दिन रात खाये जा रही है ये सुनकर उसकी पत्नी ने कुछ सोच कर कहा कि तुम एक आदमी के पास एक बार ही काम मांगने के लिए जाते हो और जब वो काम नहीं देता तो तुम दो बार उसके पास जाते तक नहीं हो अगर तुमें उनसे काम लेना है तो तुमें हमदर्दी जतानी होगी तुमें उनसे हमदर्दी हासिल करनी होगी अपनी गरीबी दिखानी होगी ताकि वो लोग तुम्हारी मजबूरी समझ कर तुम्हे काम पर रख लें इसलिए शर्म मत करो उन्हें अपनी मजबूरी बताओ अपनी गरीबी बताओ और इसी उपाये से तुम काम पा सकते हो ये बात रिंकू की मस्तिश्क में बैठ गई और अगले दिन काम मांगने के लिए वो उसी सेट के पास जा पहुँचा जहां पर वो पिछले दिन काम मांगने के लिए गया था लेकिन इस बार उसने हाथ जोड़कर उस सेट से प्रातना की उससे विनती की कि वो बहुत गरीब है और उसे काम की बहुत आवशकता है वो जो कुछ भी उसे देंगे वो उसमें संतुष्ट हो जाएगा पर किर्प्या करके मुझे अपने यहां काम पर रख ले उसकी यहालत देखकर उस सेठ ने उसे अपने यहां काम पर रख लिया वो रोज वहां पर काम पर जाने लगा अंदर ही अंदर वो खुश तो था कि उसे काम तो मिला लेकिन उसे वेतन दूसरे लोगों से कम मिलता था वही काम जो दूसरे लोग कर रहे थे उने ज्यादा वेतन मिल रहा था और इसे कम वेतन मिल रहा था जब इस बारे में उसने अपने सेठ से कहा तो सेठ ने कहा कि देखो भई तुम्हे काम की ज़रूरत थी मैंने तुम्हे काम दिया मेरा धन्यवाद करने की बजाए तुम मुझसे शिकायत कर रहे हो ये कैसी भलमन साहत है ये सुनकर रिंकू वही पर चुप हो गया बात कही ना कही सत्य थी सच थी सेट ने तो उसे उसकी मजबूरी के हिसाब से ही काम दिया था और इसी लिए वो उसे अपने अनुसार ही वेतन देता था लेकिन देरे देरे उसने ये बात अपने सगे संबंधियों और अपने दोस्तों को भी बताना सुरू कर दी कि उसका सेट कैसा आदमी है और उसे कितना वेतन देता है समय बीटता रहा और रिंकु पूरी लगन के साथ अपना काम करता रहा लेकिन अब परिस्थितियां बदलने लगी थी सेट अब रिंकु से दूसरे लोगों से ज़्यादा काम लेता था और उनसे कम वेतन उसे देता था ये बात रिंकु के मन को बहुत खलती थी वो दूसरों से ज़्यादा मेनत कर रहा है और उनसे कम वेतन पा रहा है इससे उसके आत्मसमान को बहुत गहरी चोट पहुँची अब दीरे दीरे उसका मन अपने काम से हटने लगा उसका मन काम में लगदा ही नहीं था जाहिर सी बात है कि ऐसी जगे किसका मन लगेगा जहां आदमी को अपने आत्मसमान के साथ समझोता करना पड़े इसलिए जल्द ही उसने अपना काम छोड़ दिया और वो घर पर आकर खाली बैठ गया अब उसके पास घर का खर्चा चलाने के लिए भी पैसे नहीं बचे थे इसलिए उसने अपने सगे संबंधियों और अपने दोस्तों से सहायता मांगने शुरू की लेकिन उसके दोस्त उसके सामने तो उसे दया का पात्तर समझते थे उसे दिलासा देते थे लेकिन पीछे से उसका मजाक उड़ाते थे वो कहते कि कितना बेवकूफ है सेट ने इतना काम लिया और बेचारे को पैसे भी नहीं दिये अरे हम इसको पैसे दे दे तो ये कल हमारा भी पैसा वापस कर पाएगा इसके ऐसी हालत है काम तो इसके पास कुछ है नहीं पैसा कहां से लाके देगा और इसी वज़े से रिंकू की हालत दिन बे दिन खराब होती जा रही थी अब वो दिन रात तनाव में रहने लगा था वही दोस्त वही सगे संबंधी जो उसके अपने होने का दिखावा करते थे वो उसे दया का पात्तर समझ रहे थे उन्हें उसके उपर तरस आ रहा था सब लोग आकर उसे ग्यान तो बहुत देते थे लेकिन कोई सायता नहीं करता था और अक्सर ऐसा ही होता है ग्यान देने वाले तो बहुत मिल जाते हैं लेकिन मदद करने वाले उंगली पकड़ कर हाथ पकड़ कर आगे चलाने वाले कितने लोग मिलते हैं एक दिन उसे पता चला कि पडोस के गाउं में एक बहुत भिख्षू आया हुआ है रोते रोते उन्हें अपनी सारी परिष्थिती बताता है उसे बताता है कि किस तरह उसके सेठ ने उसका फायदा उठाया और उसके सगे संबंधी उसके साथ कैसा वैवार रखते हैं सारी बातें सुनकर बहुत भिख्षू ने उसे चुप कराते हुए कहा कि बंते ये सारी समस्याएं तुमारी बुद्धी हिंता, तुमारी मूर्खता के कारण उत्पन हुई है अगर तुमारे अंदर विवेक होता तो इन में से एक भी समस्या तुमारे चित्त को दुखी नहीं कर सकती थी लेकिन तुमने अपने अविवे के कारण, अपनी मूर्खता के कारण खुद ही अपने रास्ते में काटे बिछा दिये आज मैं तुम्हें साथ बातें बता रहा हूँ जो भूल कर भी किसी को मत बताना और इन बातों का अनुसरण करते हुए तुम बाहर से मिलने वाले दुखों को तु दूर कर ही सकते हो जो भी वज़े, दुनिया की वज़े से तुमारे अंदर पनपते हैं पहली बात जो किसी को नहीं बतानी चाहिए वो है अपनी मजबूरी अपनी मजबूरी का दिखावा करके दूसरों का दया पात्तर बनके उनकी सहायता लेने की गलती कभी मत करना हो सकता है कि आज वो तुमारी मजबूरी देखकर तुमारी सहायता करते लेकिन कल वो तुमारा फायदा उठाने से भी नहीं चूकेगा और अगर फायदा भी नहीं उठाया तो दूसरों के सामने तुमारा मजाक बनाने में वो आदमी कभी नहीं चूकेगा इसलिए कभी भी अपनी मजबूरी का दिखावा मत करो अगर घर में दो रोटी है, सूखी रोटी है तो वही खा कर सोजाओ लेकिन दूसरों को इसके बारे में भनक तक नहीं लगनी चाहिए जरा आप खुद सोचो, मजबूरी बताने का क्या प्रियोजन होता है एक इनसान का या तो वो दूसरों से सानुभूती हासिल करना चाहता है या उनसे कोई आर्थिक मदद चाहता है लेकिन अगर दोनों ही परिस्थितियां आप देखें तो दूसरा अदमी आपका फायदा उठाने से नहीं चूकेगा और अगर वो फायदा नहीं भी उठाएगा तो अपनी नजर में तो वो आपको मूर्ख ही समझेगा बेवकूफ समझेगा और दूसरों के सामने आपका मजाक तो जरूर बनाएगा इसलिए अपनी मजबूरी के बारे में कभी किसी को मत बताना दूसरी बात जो किसी को भी नहीं बतानी चाहिए वो है अपनी अतीत की गलतियां और भविश्य की रणनीतियां जरा सोचो कि अगर हम अपने अतीत की गलतियां किसी दूसरे को बताते हैं तो उसका क्या प्रभाव होगा वो गलतियां ठीक तो नहीं की जा सकती जाहिर है तो उन्हें बताने का क्या प्रियोजन रह जाता है आप अपने अंधेरे पक्ष को खुद दुनिया के सामने बता रहे हो खुद अपनी गलतियां दूसरों के सामने बता रहे हो इससे उस आदमी की नजर में आपका एक चरित्र गठित हो जाएगा और वो भविश्य में हमेशा आपको उसी नजरिये से देखेगा इसलिए किसी भी आदमी की नजर में अपना चरित्र गठित मत होने दो और जरा सोचो कि आप वैर्त में ही अपने भविश्य की रणनीतियां तूसरों के सामने बता रहे हो जो लोग आपके काम का हिस्सा ही नहीं है उनके सामने अपनी भविश्य की रणनीतियां अपनी डिंगे हाकने का क्या फाइदा वो लोग आपके साहेता तो नहीं करेंगे लेकिन आपकी भविश्य की रणनीतियों में बाधा जरूर बन सकते हैं आप खुद अपने विवेक का इस्तमाल करिए और सोचिए कि आपके जो किसी को नहीं बतानी चाहिए वो है अपने घर की बातें जो भी हमारे घर के अंदर आपस में बातसीत होती है हमारे माबाप के साथ हमारी पतनी के साथ हमारे बच्चों के साथ वो बातें परिवार तक ही सिमित रहनी चाहिए अगर आप इन बातों का दूसरों के सामने दिन्डोरा पीटते हो तो दूसरों को आपके घर में गुशने का एक मौका मिल जाता है और वो इसका फाइदा उठाने से कभी नहीं चुकेंगे वो आपके परिवार के सदस्यों को आप से दूर लेकर जाने की कोशिश करेंगे अक्सर ऐसा होता है हम समाज में देखते हैं कि हम अपने घर के जगड़ों को कम करने के लिए उन जगड़ों को अपने पडोशियों और दूसरे सगे संबंधियों को बता देते हैं लेकिन इससे आपको सहयता कभी नहीं मिली होगी बलकि आपके घर के लड़ाई जगड़े और ज्यादा बढ़ गए होंगे और वो जाहि के लड़ाई जगड़े किसी के सामने मत बताना अगली बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं जो किसी को नहीं बताने चाहिए वो सुनने पर बहुत अजीब लग सकती है लेकिन उसका सत्य भी मैं आपको एक तर्क के माध्यम से दूँगा मैं कहता हूं कि अपनी आमदनी किसी को मत बताना अब अपनी आमदनी ना बताने के पीछे क्या प्रियोजन हो सकता है जरा सोची कि आप अपनी आमदनी अपने दोस्तों को बता देते हैं तो जब आपके दोस्तों को जरूरत पड़ेगी तो वो सिर्फ आपको ही याद करेंगे क्योंकि उनको पता है कि साहेता कर सकता है लेकिन ये साहेता कर नहीं रहा है और इसलिए आपकी आमदनी आप दोनों दोस्तों के बीज एक जगड़े का कारण हो सकती है कम आमदनी होगी तो लोग मजाक उड़ाएंगे और ज्यादा होगी तो साहेता मांगेंगे तो अपनी आमदनी बताने का कोई प् कमजोरी या उसकी ताकत क्या है लेकिन अगर आपको अपनी कमजोरी और अपनी ताकत पता है तो पहली बात तो आप बहुत ही बुद्धिमान आदमी है और दूसरी बात कि आपको ये बातें किसी से साजा नहीं करनी है क्योंकि अगर आपकी कमजोरी या दूसरों को पता चल तो वो आपकी कमजोरियों का फायदा उठाएंगे और अगर आपकी ताकत पता चल गई तो वही ताकत आपकी कमजोरी बन जाएगी क्योंकि वो ताकत दूसरे आदमी को पता है और वो ताकत की काट भी ढूंड ही लेगा अपनी कमजोरी और अपनी ताकत अपनी पतनी या अपने पती को भी नहीं बतानी चाहिए क्योंकि इसके बाद आपको घर में उनसे हमेशा दब के रहना पड़ेगा अगली बात जो किसी को नहीं बतानी चाहिए वो है अपने मित्र और अपने शत्रू आप अपने मित्रों के बारे में अगर दूसरे लोगों को बताएंगे तो वो आपके मित्रों के साथ अपनी गनिष्टता बना कर आपको दोखा दिलवा सकते हैं आपके गहरे मित्रों को आपसे दूर करने का प्रयास कर सकते हैं अक्सर आम आदमी ऐसा नहीं करता लेकिन आपके दुश्मन ऐसा करने की कोशिश कर सकते हैं और दूसरी तरफ आपके शत्रू का भी किसी को नहीं पता लगना चाहिए क्योंकि आज जो आपका मित्र है अगर कल वो आपका दुश्मन हो गया तो वो आपके दुश्मन के साथ ही मिलकर आपको परास्त कर सकता है आपको धोखा दे सकता है इसलिए अपने सबसे अच्छे दोस्तों को भी अपने दुश्मन के बारे में कभी मत बताना अगली और आखरी बात कहना चाहता हूं कि जब तुम दान करते हो तो दान के बारे में भी किसी को मत बताना नहीं तो दान करना वैर्थ हो जाता है बेकार हो जाता है जब आप अपने दान का धिंडोरा पीटते हो तो आप ये बता रहे हो कि मैं कितना बड़ा दानी पुरुश हूँ और ये आपके अंदर एक अंकार निर्मित करेगा इसलिए दान गुप्त रूप से किया जाए उतना ही अच्छा होता है उतना ही फलदाई होता है जब आपका बाया हाथ दान कर रहा हो तो दाए हाथ को भी ना पता चले कि बाया हाथ दान कर रहा है ये साथ बातें जो बोध भिख्षू ने रिंकु को बताई इन में संसार के सभी सिद्धान्त चिपे हुए इन बातों का अनुसरन करते हुए आप अपने घर में सुक्षान्ती बना सकते हैं और घर के जगडे हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं आप इन बातों के बारे में अपने विवेक से भी सोचेंगे तो आपको ये बातें सच मालूम पड़ेंगी और हमारा कहानी सुनाने का अगरित हो आप खुद उन बातों के बारे में सोचें जो हम आपको बता रहे हैं और अगर हम गलत हैं तो आप कमेंट शेक्षन में वो बात जरूर बताएं जिस पर हम गलत हैं और इनके अलावा भी अगर आपको जानते हैं तो उन बातों को भी कमेंट शेक्षन में जरूर डालें तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कहानी कमेंट शेक्षन में जरूर बताना और अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए अपना खयाल लखें